नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 परमुख खबर जानते हैं सवाल उठाया है, उन्होंने एक्स पर सवाल किया है कि लोग सबाचुनाओ जीतने के लिए किस हद तक जाएंगे राइनितिक दलों को तोड़ने, बिधायकों को डराने, धमकाने वा लालस देकर सरकारे गिराने के बाद अब विपक्ष के मुख मंत्रियों के गिरफतारी आम बात हो गई है वहीं पूर मुख मंत्री हेमान सुरेन की पतनी कलपना सुरेन ने भी एक्स पर लिखा है कि इन्हें लगता है करोरोर लोगों का नेत्रित कर रहे है जन नेताओं को गिरफतार कर एफिर से गद्दी पर बैठ जाएंगे देश की स्वाव भी मान निडर जनता इनके भरम और अहंकार का मोहतोर जबाब देगी आपको पता दें कि अर्विंद केजरवार की गिरफतारी के विरोध में आपने चमसेद पूर में आकोस रैली निकाली जो उपायूक्त कर्यालय के पात जाकर खत्म हुई जहारखन के असी उत्कृष्ट बिद्याले में नमाकन के लिए सुक्रवार को परवेस परिक्षा हुई इस कूलों में कूल 8.984 सीटों पर नमाकन के लिए 36 और 233 बिद्यार्थियों ने आवेदन जमा किया था इनमें से लबक 33 एर परिक्षार्थी परिक्षा में सामिल हुए बता दे कि 30 मार्च को नमांकन के लिए पहली मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी वहीं 1 से 7 अपरेल तक जारी मेरिट लिस्ट के अनुसार चैनित बिद्यार्थों का नमांकन होगा जबकि 8 अपरेल से कक्षाय सुरू होगी परिथम मेरिट लिस्ट में नमांकन के लिए चैनित बिद्यार्थी अगर नमांकन नहीं लेते हैं तो सकेंड लिस्ट भी जारी की जाएगी बता दे 80 उत्कृष्ट बिद्यालियों में से 4 बिद्यालियों में कक्षा 1 से बरा हुई 27 बिद्यालियों में कक्षा 9 से बरा हुई और 48 बिद्यालियों में कक्षा 6 से बरा हुई और 1 बिद्यालियों में कक्षा 1 से 10 वित तक की पढ़ाई होती है पिछले वर्ष लागबाग भी सेयार आवेदन जमा हुआ था जेपीएसी पेपर लिग केस में देवघर वा मधुपूर से तीन गिरफतार जेपीएसी की परिछा में पेपर लिग हुआ वीडियो वायरल मामले में जाम तरा कि मिहीजाम पुलिष ने देवघर से तीन अभियुकतो को गिरफतार का जेल भेज दिया है गिरफतार अभियुकतों में देवघर के मधुपूर थाना चेत्रे के कोरकोटा गाओं के चंदन कुमारदास कुंडा थाना चेत्रे के कासीडी गाओं के चंदन कुमारदास वा देवघर पच्यारी गाओं के बिनीत कुमार सामिल है गिरफतार बिनीत कुमार महिजामा थाना कांड संख्या 20-2024 के आरोपी हैं इनके साथ ही 50 अग्यात लोगों को अभियुक्त बनाया गया था वहीं चंदन कुमारदास महिजाम थाना कांड संख्या 21-2024 के आरोपी हैं इस कार्ण में 20 अभ्यार्थियों को नामजात व पचास अग्यात्मर ममलादर्ज किया गया था जारखन में बस और ट्रक की टकर में 3 बचों की मौत 30 घायल लोहर्दगा में भिशन सड़क हाथसा में 3 बचों की मौत हो गई है जबकि 30 से अधिक लोग घायल हो गए है जनकारी के मुताबिक सुक्रवार की रात करीब पौने 9 बजे एक बस जिसमें बराती बैठे हुए थे और एक ट्रक के बिच सीधी टकर हो गई यह हाथसा नेशनल हाईवे पर टार्टी गाउं के पास हुआ है भिशन टकर में 3 बचों की मौत हो गई इस हाथसे में ट्रक का ड्राइबर अभी भी ड्राइविंग सीट में फशा पड़ा है उसे निकालने का पर्यास जारी है हाथसे में एक दर्जन से अधी घायलों को रांची के रिम्स मेरे पर किया गया जबकि अने घायलों का इलाई लोह दगा और कुड़ू में अस्पतालों में चल रहा है परत्यक्स दर्जियों ने बताया कि सुक्रवार रात रांची की ओर से बैवाही कारिकरम में सामिल होने के बाद बराती बस में सवार होकर अपने घर गुमला विसुनपूर के बना लाता में लोट रहे थे मुंडा सभा के प्रतिनीधी मंडलने मुख्य मंत्री को सर्ना धर्म कोड समेत 11 सुत्री ग्यापन सौपा मुंडा सभा की केंद्रिय समेती की प्रतिनीधी मंडलने सुक्रवार को मुख्य मंत्री चंपाई सुरन से उनके आवास पर मुलाकात की मुलाकात के करम में 11 सुत्री ग्यापन सोपा इसमें 1932 के खत्यान पर अस्थानिये नीती लागू करने सारना धर्म कोड लागू करने मुंडाओ की अतिहासिक धरोहर सत्यामबे गढ़ को अतिकर्मन मुक्त कराने खरसावा पच्मी सिम्भू में होकी कोचिंग सेंटर खोल ले मानो तसकरी वा पलाइन पर नीती बनाने सहित अन्यमांग की गई है पलामू में ग्रामिन बैंक की सखा से दिन दहारे पांच लाग एक सथ हजार की डखाय दी पलामू जिले के पड़वा पाटन मुक्त के पड़वा बजारिस्थीत जार्खन राज ग्रामिन बैंक की सखा में डखायतों ने बैंक कर्मियों को बंधक बनाकर बैंक सखा के लोकर में रखे 5 लाक 61 रुपे लूट लिया है घटना सुबह 11 बच कर 20 मेंट की बताई जाती है अपराधियों की संख्या करीब 5 थी घटना को अंजाम देने के बाद दो बाइक पर सवार होकर भग गए अपराधियों ने CCTV का DVR भी लेते गए हैं सुचना मिलने के बाद प्रसिक्षूट DSP राजेस कुमार यादो वथाना परभारी घटना स्थल पहुँच कर मामले की छानबिन किया जनकारी के अनुसार सुक्रवार को सुबह करीब 10 बजे बैंक चप्रासी गेट खोला उसके बाद तिन लोग बैंक में घुस गए अपराधियों ने चप्रासी का मोबाईल लूट लिया और बाथरों में बंद कर दिया थोड़ी देर बाद बैंक के साखा प्रबंदक अभिसे कुमातिवारी कौसियर काजल मनिस मिस्रा एक साथ कार से साखा पहुचे साखा प्रबंदक कार को बैंक से थोड़ी दूर पार्किंग करने गए इसिकरा में कैसियर कायल मनीश मिस्रा एवाम राजहारा कोली अरी साखा के दो कर्मी पुजा वा एक अन्य एक साथ मैंक में परवेश किये बीजेपी ने केजरिवाल वा हेमान्त सुरेन में भरष्टा चार की समानता का लगाया आरोग भाजपा के परदेश प्रवक्ता परतूल सहदेव ने सुक्रवार को कहा है कि जर्खन मुक्ति मोर्चा और दिल्ली की आम आदमी पार्टी में बहुत सारी समनताय है प्रतूल ने कहा है जहां एक और हेमान्त सुरेन ने इडी के 10 समन को नजर अंदाज किया था तो वहीं अर्विंद के जर्वाल ने भी 9 समन को नजर अंदाज किया है वह भी तब जब उन्होंने कानून के प्रती आस्था की सपतली थी प्रतूल ने कहा कि जार्खन मुक्ति मोर्चा यू तो जल जंगल जमीन की रक्षा की बात करती है पर हेमन सुरेन पर सेना के बगल वाली जमीन को अवैद कबजा करने का आरोप लगा उसी तरह केजरिवाल ने भी दावा से दारू और मुहला क्लिनिक से महल तक का लंबा राय नितिक सफरतर किया है प्रतूल ने कहा है कि केजरिवाल सराव नीति में बाड़ा परिवर्तन करके अर्बर उपए का राज सरकार को नुक्सान पहुचाने के आरोप में गिरफ्तार हो गए है तेंदुए के खौप से इस्कूल फैक्टरी बंद बार बार लोकेशन बदल कर दे रहा चकमा सराउकेला जीले के गमहरिया परखंड में इन दिनों तेंदुए के खौप छेत्र के लोगों में समाया है साम होते ही सभी अपने-अपने घरों से बाहर निकलना बंद कर देते हैं खौब के कारण गमहरिया रिहायसी छेतर में आधा दर्जन इसकूलों को बंद कर दिया गया है वहीं कई फैक्टरियों में भी ताले लटके हैं तेंदुए को पकड़ने के लिए बन भी भागने पच्छिम मंगाल वा पलामू टाइगर रिजर्ब की टीम को बुलाया है लेकिन तेंदुए द्वारा बार बार अपना लोकेशन बदलने के करण टीम उसे ट्रेस नहीं कर पा रही डीएफो आदित नरायन ने बताया कि तेंदुए गमहरिया छेतर में ही घूम रहा है जिसके फुट प्रिंट लगातार मिल रहे हैं तेंदुए के पैरो के निसान गमहरिया इस्थीत उसा माटेन के पिछले बाल मीकी नगर के पास जाडियों में पाय जाने की खबर है गिरी डी में सीओ की टीम पर पथरा और ड्राइवर घायाल जारखन के गिरी डीजी लेके सर्या थाना छेतर के के सवारी बरसोती नदी घाट से बालू के अवाय दिखनन की सुचना पर सीओ संतोष कुमार के नितिवत में टीम सुकरवार को छापने मारी करने पहुची टीम में सर्या पुलिस भी सामिल थी इसी बीच टीम की नजर बरसोती नदी की ओर से तीन बालू लदे ट्रेक्टर पर पड़ी जैसे ही टीम ने बालू लदे ट्रेक्टर को रोकने का पर्यास किया अचाना काफी संख्या में ग्रामिन पहुचे और अधिकारियों से उलज गये देखते ही देखते के स्वारी चोक के पास लभग सोव से डेर सो लोग एकत्रित हुए और परसासनिक अधिकारियों के बिरोद में नारेबाजी करने लगे पथरबाजी में सर्या थाना का चोकिदार सहचालक छोटे लाल ठाकूर घायल हो गया वही अन्यको हलकी चोट आई है बता दे मुखिया अजायादोव असोक तुरी ने कहा है कि सर्या परखंट चेतर में अबुआ अवास 15 बीच समेत अन्य सरकारियों चल रही है इसमें बालू की अवसकता होती है साथ ही लोग अपने घर भी बनाते हैं अभी चेतर में बालू घाट का टेंडर नहीं हुआ है ऐसे में बालू सीधे नदी से उठा कर इन योजनाओं में लिया जा रहा है तो धर्पकर क्योग की जा रही है लातेहर में लूट की योईना बनाते 6 अपराधी हथियार के साथ आरेस्ट जारखन के लातेहर जी लेके बरवाडी थाना चेतरे के केचकी संगम के पास गुरुवार को लूट पाट की योईना बना रहे 6 अपराधीों के पुलिस ने हथियार के साथ गिरफतार कर जेल भे थी कि केच की संगम के पास लूट पाथ करने की नियत से कई अफराधी जुटे हुए हैं इडी की करवाई के बाद पद से हटाई गई तुपुदाना ओपी प्रभारी मीरा सिंग के खिलाप इडी की करवाई के बाद एसेस्पी चंदन कुमार सिन्हा ने उन्हें पत से हटा दिया है और उन्हें लाइन हाजिर कर दिया है बता दे कि इडी ने गुरु वार को तुपु दाना ओपी प्रभारी मीरा सिंग और उनके सहयोगी लाल मोहित नाथ साहदेव के ठीकाणों परचापे मारी की थी इस दोरान एडी की टीम को मीरा सिंग के यहां से एक डायरी मिली थी इसमें बालु के अवायद कारोबार की डिटेल मिली थी आठ मोबाइल भी ब्रामत किया गया लाल मोहित नाथ साहदेव के घर से 15 लाग से अधिक कैस और जमीन के कारोबार से जुड़े दस्तावेज भी मि ली थी कांगरेश के राष्टरी अध्यक से मुलाकात के बाद राइस ठाकूर ने केंद्र सरकार पर साधा निशाना कांगरेश के राष्टरी अध्यक्स मलिका अरुन खरगे को लोग सभा चुना दोहेशोविस को लेकर जार्खन कांग्रेस की त्यारी की जनकारी दी मुलाकात के बाद रायस्थाकु ने कहा है कि धारा में हमेशा मरी हुई मचलिया बहती है जिन्दा लोग को धारा के बीप्रीत चलते हैं जब प्रकास भाई पटेल की आवाज बीजेपी में कुन्द थी लेकिन अब कांग्रेस में इनकी आवाज जानता के बीच गुजेगी इधर जब प्रकास भाई पर्टेल ने कहा है कि कांग्रेस में उन्हें जो भी जिमेदारी सोपी जाएगी उसे वे पुरी निष्टा के साथ निभाएंगे गिरीडी लोकसभा सीट से मथुरा महतो होंगे जामो परत्यासी गिरीडी संसदिये छेत्र में जामो अपना परत्यासी देगा पार्टी आला कमान यहताय कर चुकी है तुन्डी विधायक मतुरा परसाद महतो संसद्य चेत्रे के लिए सबसे प्रबल दावेदारों में से हैं उनके नाम पर लगभग समाती बन चुकी है पार्टी की उवर से सिर्फ अवचारी गोस्ता होना बाकी है ये बाते महिला बाल विकास मंत्री बेवी देवी ने कही है वह गिरीडी लोकसवासन सद्य चेत्रे से गड़बंधन के जामो परत्यासी की जीत को लेकर बोकारो जीला जामो कमेटी के भंडारी दह में गुरुवार कोई बैठा को समोधित कर रही थी बैठा क्या देख्षता करते मंत्री बेवी देवी ने कहा है कि अभी से सभी करकाता हुआ पार्टी ने तावक लोकसवा चुनाओ की त्यारी में जुट जाने का वहन किया उन्होंने कहा है कि चुनाओं में हर हाल में इस सीट से जामो परत्यासी की जित सुनेशी था है होली में साथ स्पेसल ट्रेन चलाने का निरना है पुर्वी रेल्वे से सुरु होने वाली होली स्पेसल ट्रेन अभी भी अपनी सेवा जारी रख रही है और इन ट्रेनों में वर्थ अभी भी उपलब्ध है होली को लेकर पूर्व रेल्वे ने 7 ट्रेनों की चलाने की मंजूरी दी है इससे पहले भी 45 होली एस्पेसल ट्रेनों की मंजूरी दी गई ये ट्रेने 23 मार्च से लेकर 20 अप्रेल के बीच अलग अलग दिनों में चलेगी यह जनकारी पूर्वर रेल्वे के CPRO कौशिक मित्रा ने दी है इसके अंतरगात 03133 सियालदा गया एस्पेसल ट्रेन 24 मार्च को AC3 टियर और सिलीपर कलास कोच के साथ चलेगी परिक्षावर रिजल्ट में देरी की वज़ा से राजेपाल नराज राजेपाल सह कुला अधिपती CP रादाखिष्णन राजे के सरकारी विस्व बिदाले में सत्र और परिक्षा संचालन से लेकर रिजल्ट की घोसना तक में हो रही देरी से नराज है राजेपाल ने कहा है कि यह बहुत ही खेद जनाखाय की सेक्षनिक और परिक्षा केलेंडर विस्व बिदाले में राजभौन भेजने के बावजूद इसका पालन नहीं किया जा रहा जबकि विस्व बिदाले के सभी कुलपती को कैलेंडर में निर्धारी समय स्तीमा का पालन करने का असपष्ट निर्देश दिया गया था राजभौन ने सभी कुलपती से कहा है कि विस्व बिदाले में सत्र के बिलंब होने परिक्षा संचालन से लेकर रियल्ट की घोस्ना में हो रही देरी के लिए जिमेदारी तै करे जार्खन राज नेत्र सोसाइटी देश में बेश्ट जार्खन राज नेत्र सोसाइटी को एक बार फिर सोरस्रेश्ट नेत्र सोसाइटी का समान मिला है या दूसरा मौका है जब जार्खन नेत्र सोसाइटी को देश के बेश्ट नेत्र सोसाइटी का अवार्ड मिला है यहां अवार्ड कोलकत्ता में आयोजीत अखिल भार्ति नेत्र सोसाइटी के ब्यास्विये बार्षिक अधिवेशन के दुरान पदान किया गया गरामिन इलागों में आखों की बीमारियों के प्रति लोगों को जावरू करने के लिए एवं सांस्टिफिक एंड एजुकेशनल गतिवीद्यों को बढ़ावा देने के लिए अपुरस्कार मिला है बता दे जार्खन राज नेत्र सोसाइटी की मैनेजिंग कमिटी मेंबर सा चेर्मेन सांस्टिफिक कमिटी डाक्टर भार्ति का से अपने हजनकारी दी है उन्होंने बताया कि अखिल भार्ति नेत्र सोसाइटी की वार्षिक अधिवेशन को धाटन समारों के दवरान या समान हमारी संस्था को दिया गया मीडिया कर्मियों के पोस्टल वैलेट से मद्दान का आदेश जारी भारत निर्वाचन आयोग ने लोगसभाज चुनाओ में मीडिया कर्मियों को अवस्चक स्रेणी में रखा है इससे चुनाओ कवरेज में लगे मीडिया कर्मी यदि चाहे तो पोस्टल वैलेट से मद्दान कर सकेंगे मुखे निर्वाचन पताधिकारी के रवी कुमार कनुसार इसका लाब उन मीडिया कर्मियों को ही मिलेगा जिने भारत निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाओ कोवरेज के लिए प्राधिकार पत्र जारी किया गया इस समद में आदेश जारी हो गया है इसका लाब लेने के लिए मीडिया कर्मिय अपने जिले के जिला निर्वाचन पताधिकारी कर्याले में फरम 12 डिप्राप्त कर सकते हैं 25 सुरेन के फैसले से विद्यार्थियों को रहात डिगरी कॉलेज में होगा इंटर में नमांकन राज के डिगरी समद एवम अंगीभूत कॉलेज में इस वर्ष भी इंटरमीडियेट में नमांकन होगा इस वर्ष दसवी की परिक्षा उतिन करने वाले विद्यार्थियों के लिए राहत भरी खबर है हलाकि इस वर्ष इन कॉलेजों की सीटों में कटोती की गई है साथ ही सभी स्रेनी की कॉलेजों की सीटे तय कर दी गई है दरसल राज सरकार ने पिछले वर्ष यहां निने लिया था कि राज के डिगरी एवम अंगीभूत कॉलेज में चरनबद ढ़ंग से इन्टर्मिलेट की पढ़ाई बंद कर दी जाएगी नमांकन के लिए उपलब्द सीटों की संक्या में कटोती करते हुए अगले दो से तीन सात्रों में इन्टर्मिलेट की पढ़ाई को पूरी तरह से इन कॉलेजों से अलग कर दिया जाएगा या निर्ने 28 जून 2023 को इसकुली सिक्षाम सर्षता विभाग की बाटक में लिया गया था पूलिस निरिक्षको के परमोशन पर हाई कोट का बड़ा फैसला गोर्डा सहीत जारखन के बिभीन जीलों में परस्थापित पूलिस निरिक्षको वा परिचारी प्रवर वा समकक्षकोटी के पूलिस पताधिकारियों को उच नियाले के निर्देश पर राज सरकार्प ने सेवा निवरित के उपरांत पूलिस उपाधिक छकपद पर पु देते हुए 24 दिसंबर 2020 की तीसी से वीतिये लाब देने का आदेश दे दिया है गिरीह करावा आपदा परबंध विभाग ने इससे समधित अजिसुचना बीते 15 मार्च को जारी की थी वहीं आदेश की प्रती बीते 18 मार्च को समधित विभागों को भेजी गई या जनकार गोड़ा के असोक कुमार सिंग और हजारी बाग के मनोच कुमार सिंग ने सन्युक्त रूप से दी है साथ ही विभाग की अजिसुचना पर खुसी भी जताई है बाबुलाल के इलाके से कलपना सुरे लड़ेंगी बिधान सभा चुना परदेश भाजपा धेक्ष बाबुलाल मरांडी के समक्ष अपने घर से पुरमुख मंत्री हेमां सुरेन की पतनी कलपना मुरमु सुरेन के उड़ान को रोकने की चुना होती है कलपना बाबुलाल के गिरिह जिले गिरीडी से रायनितिक उडान भरेंगी वह गिरीडी के गांडे बिधान सवा सीट से उपचुना लड़ेंगी बता दे कलपना की उडान को रोकने के लिए बाबुलाल और कोडारमा की सांसद अनपूर्णा देवी ने सन्युक्त रूप से यहां मोर्चा सम्हाल लिया है गांडे बिधान सवा छेत्र अनपूर्णा देवी के कोडारमा संसदे छेत्र का हिसा है वैसे जानकर बता दे की गांडे में कलपना को रोकना बाबुलाल और भाजपा के लिए आसान नहीं होगा गांडे से भाजपा का परत्यासी कौन होगा अभी तक यहताय नहीं हो पाया है H.C. कर्मियों को होली से पहले मिली एक महिने की सेलरी HEC कर्मियों के परिवार भी होली थोड़े आनंद पुर्वक मना सकेंगे प्रबंधन ने सुक्रवार को एक महिने का बेतन कर्मियों को दिया है हाला कि ठेका करमचारियों को अभी बेतन नहीं मिला है मिली जनकारी के नुसार सनीवार को उनको भी बेतन देने की त्यारी है इसके लिए चिठी CMD को भेज दिया गया बतादे की बरतमान में लगभग 2600 करमचारी है चीसी में है जिसमें 1100 पर्मामेंट और 1500 ठेका करमचारी है जनकारी के नुसार ठेकादार नहीं होने के कारण ठेका मैदूरों का वेतन नहीं हो सका जिसके लिए मैदूर एक्ट के तहट ठेकेदार के नहीं रहने पर CMD अस्तर के अधिकारी वेतन कर सकते हैं रांची की बिद्दयनगर चोमिन फेक्टरी में लगी आग गरांची की बिद्दा नगर बड़ी मुहले इस्थीत लोकेस्ट कुमार की चौमिन फैक्टरी में गुरुवार की देर रात आग लग गई, लोकेस्ट कुमार ने बताया कि देर रात लभग 2-3 के बीच में आग लगी, सोट सरकीट की वज़से आग लगने की असांका है, लगी कि इस घटना में लोकेस्ट कुमार को भारी नुकसान हुआ है, लोकेस्ट की माने तो 10 लग से ज़्यादा की च्छती हुई है, बीजेपी ने निर्वाचन आयो को सोपा कांग्रेस बिधायक का कथित आडियो किल्प, भाजपा ने मुख निवचन पताधिकारी के बातचीत कर रही है, परदेश प्रवक्ता प्रतूल साधियुक नितित में भाजपा के एक प्रतिनीद मंदन ले मुख इनिवचन पताधिकारी से मुलकात करूने ग्यापन भी सोपा और मामले की जाच कराने की मांग की है, उन्होंने कहा है कि इस बातचीत में अचार संहित खुलम खुला उलंगन हो रहा है, और फरस्टा चार से संबंधित बड़ा रैकेट के होने की भी असांका से इंकार नहीं किया जा सकता, भाजपा ने कहा है कि आडियो किल्प में हुई बातचीत में जिस बुलबुल का जिक्र हुआ है, वह कौन है, जिसे बिदायक 25 लाख देने की बात कह रही है, सुन्दर नगर चेसायर होम में 20 बच्चों ने खेली होली, होली ने दिक आते ही लोगों पर खुमार छाने लगी है, सुक्रवार को सुन्दर नगर इस्थित चेसायर होम में 20 बच्चों ने राधा कृष्न सुदामा और गोपियो संग फूलो और अभीर गुलाल की होली खेली, होली के गीतों पर अस्थाने कलकारों के साथ ही विशेस बच्चों तता उपस्थित लोग भी खुब थिरके, फूलों की पंखुडिये बरसा कर और गुलाल उड़ा कर विशेस बच्चे होली के रंग में रंग गए, या आयोजन हर साल की तरह इस साल भी सीने तारिका माधुरी दिक्षित के फैन पपु सरदार के ओर से किया गया, पपु ने अपने चीर परिचित अंदाज जोकर के वेस में विशेस बच्चों संग होली के खुशिया बाटी, साथ ही होली की दिन नसा नहीं करने, हुडदंग करने से परहेज, तथा राधा क्रिष्न की तरह खुरसिया बाटने का संदेश दिया, पुर्वसियम हेमान्त सुरेन ने सुप्रीम कोट में दाखिल की याचिका, जारखन के पुर्वसियम हेमान्त सुरेन सुप्रीम कोट में याचिका दाखिल की है, इस याचिका के माध्यम से उन्होंने जारखन हाई कोट के उस आदेश को चुनोती दी है जिसमें उन्हें बिधान सभा सत्र में सामिल होने के अनुमती नहीं दी गई थी अपनी आचिका में उन्होंने यह मांग की है कि आने वाले दिनों में आहुत होने वाले बिधान सभा के सत्र में उन्हें सामिल होने के अनुमती दी जाए दरसल हेमान तो सुरेर मनी लॉंडरिंग के आरोप में न्याइक हिरासत में हाए पिछले महीं ने हुए बिधान सभा के रज़ शात्र में सामिल होने के लिए उन्हें P.M.L. कोट और हाई कोट से उन्मधि मांगी थी लेकिन दोनों ही आडालतों ने उन्हें सात्र में सामिल होने के उन्मधि देने से इंकार करते हुए उनकी आज का खारिच कर दी थी धन्यवाद यदि आप चैनल पनाए है तो चैनलों को सब्सक्राइब कर बहुल कर बेले कंदवाईए साथी साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के सेयर करना ना भूले थैंक यू